sirkewalipyaj तो दोस्तों सभी को बहुत पसंद है, लेकिन ये सिर्फ हम restaurant में ही खाते हैं। तो चलिए दोस्तों आज आपको बताते हैं कि आप restaurant जैसा सिरके वाला प्याज घर पर कैसे बना सकते हैं इजी स्टेप्स के साथ। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रेनू और renukirasoyi में आप सबका फिर से स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। sirkewalipyaj बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक डीप पैन और इस पैन में अब हम ऐड करेंगे लगभग एक लीटर पानी। ये जो पानी हम यूज़ करेंगे वो पीने वाला पानी है। अब हम गैस को ऑन कर देंगे और पानी को हमें हीट करना है। sirkewalipyaj बनाने के लिए दोस्तों हम यहाँ पर यूज़ करेंगे काली मिर्च पाउडर, जो कि हमें लगभग वन टीस्पून यूज़ करना है। चीनी, यहाँ पर मैंने डेढ़ बड़ा चम्मच चीनी लिया है, आप पाउडर शुगर बिल्कुल ना लें। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ा चम्मच नमक, ये नॉर्मल नमक है जो हम सब्ज़ी वगैरह में यूज़ करते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है तीन टुकड़े दालचीनी और इन्हें छोटे-छोटे पीसेस में मैंने तोड़ लिया है। अगर आप इसका पाउडर फॉर्म यूज़ करते हैं तो आपको वन टीस्पून इसका पाउडर यूज़ करना है। पानी हीट हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे दालचीनी, जिनको हमने पीसेस में तोड़ लिया था। अगर आप पाउडर फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं तो आप इसमें वन टीस्पून ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट यानी कि नमक, और नमक डालने के बाद हम डालेंगे इसमें लगभग वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर। आप चाहें तो मिर्ची को क्रश करके भी डाल सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है, वरना जो चीनी हमने यूज़ की है वो क्रिस्टल बन जाएँगे। अब हमें इसमें एक उबाल आने देना है और वो भी हाई मीडियम फ्लेम पर। लगभग एक मिनट तक इसको उबालना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो मेन पार्ट है और मेन इंग्रेडिएंट है वो है चुकंदर, जिसे बीट रूट भी कहते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बीट रूट को अच्छे तरीके से पील ऑफ कर लिया है और उसको इस तरह स्लाइसेस में कट कर लिया है। दोस्तों sirkewalipyaj में जो रेडनेस होती है वो इस चुकंदर की वजह से ही होती है। तो अब हम इस चुकंदर को पानी में ऐड कर देंगे और इसको एक बार अच्छे से चला देंगे, जिससे कि जो बीट रूट का कलर है वो पूरी तरह से पानी में मिक्स हो जाए।
बीट रूट को ऐड करने के बाद हमें फिर से एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इस पानी को बॉईल करना है, इसमें एक उबाल लाना है और इतने ही समय में जो भी हमने मसाले इसमें ऐड किए हैं उनका फ्लेवर पानी में आ जाएगा। अब हम गैस को बंद कर देंगे और दोस्तों ये देखिए इसका जो कलर है वो बहुत ही प्यारा है और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम इसे साइड रखेंगे और आगे का प्रोसेस करते हैं। चलिए, यहाँ पर मैंने लिया है आधा किलो प्याज और इसे पील ऑफ कर लिया है और उसके बाद पानी से अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है। यहाँ पर मैंने रेड onion का यूज़ किया है, यानी कि जिसे मसाले वाली प्याज भी बोलते हैं। तो अब हमें इन सभी प्याज पर एक क्रॉस का कट लगाना है। ये देखिए इस तरह से। तो आप देखेंगे कि मैंने इसमें क्रॉस का कट लगा दिया है, लेकिन इसके जो पेटल्स हैं वो अलग नहीं करने हैं। हम ये कट इसलिए लगाते हैं ताकि जो हम यूज़ करेंगे पानी में सारे मसाले और ये जो पानी हम यूज़ करेंगे वो इसके अंदर अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए, अच्छे तरीके से फ्लेवर आ जाए प्याज में। तो इसी तरीके से सभी प्याज को हमें क्रॉस कट लगाना है। आप देख सकते हैं मैंने सभी प्याज को क्रॉस कट लगा लिया है। ये देखिए, और आप प्याज का साइज़ अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो दोस्तों अब हम एक बाउल लेंगे और उसी में हम लेंगे एक स्ट्रेनर। इस स्ट्रेनर का यूज़ करके जो पानी हमने अभी बॉईल किया था उसे हम स्ट्रेन कर लेंगे, यानी कि जो पानी हमने अभी बॉईल किया है उसे हम छान लेंगे। इससे क्या होगा, जो मसाले हैं और ये जो हमने बीट रूट इसमें ऐड किया था वो सब अलग हो जाएगा और फ्लेवर्ड पानी अलग हो जाएगा। क्योंकि हम इसमें सिर्फ इस पानी का यूज़ करते हैं, इसलिए हम बाकी सब चीज़ों को साइड कर देंगे। आप चाहें तो बीट रूट को वॉश करके इसे फिर से यूज़ कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि मैंने दोनों चीज़ों को अलग कर लिया है। इसी के साथ अब इस पानी को हमें थोड़ा ठंडा होने देना है। ये पानी अब यूज़ करने लायक है, ना ज़्यादा ठंडा है और ना ही ज़्यादा गर्म है। हमें इसी स्टेट में इसे यूज़ करना है। दोस्तों मैंने यहाँ पर ज़्यादा पानी बनाया है क्योंकि जैसे जैसे प्याज ख़त्म होती जाएगी हम इसी पानी में बाकी प्याज को डालकर फिर से इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको बार-बार पानी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इसी पानी में दोबारा से प्याज डालकर उसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे इसका मेन इंग्रेडिएंट जो है vinegar. हम यहाँ पर whitevinegar का यूज़ करेंगे, तो जिसे सिरका भी बोलते हैं। और ये लगभग एक लीटर पानी हमने यूज़ किया था, तो इसमें हम डालेंगे बड़े चार चम्मच vinegar. यहाँ पर मैंने एक स्पून लिया है, ये spoon table four table spoon के बराबर है, तो मैंने इसमें फोर टेबल स्पून के लगभग सिरका डाल लिया है और इसे अब हम इस पानी में डाल देंगे। पानी में डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, मिला देंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि vinegar खटास पैदा करता है और इसी खटास को बैलेंस करने के लिए हमने इसमें चीनी और नमक का यूज़ किया था। अब जो प्याज हमने क्रॉस कट लगाकर पहले से तैयार कर रखे थे, इन्हें हम इस पानी में ऐड कर देंगे, वो भी वन बाय वन। और दोस्तों, अब हमें इसे एक एयर टाइट कंटेनर या फिर एयर टाइट जार में स्टोर करना है दो दिन तक। उसके बाद ये तैयार हो जाती है खाने के लिए। उसके बाद आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी कोई मेहमान आता है या फिर आपका मन होता है तो आप निकाल कर खा सकते हैं। आप देखेंगे कि मैंने इसको इस जार में ऐड कर लिया है। ये देखिए, अभी से इसका कलर इतना ब्यूटीफुल लग रहा है दिखने में और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो दोस्तों, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching our video.